थे लगवाने वाले हैं जल्दी से इस क्राश गाड को इंस्तॉल करते हैं कि मेंक्सिमम सेफ्ती मिलती है क्राश गार्ड लगाएंगे तो कि अमें कि है अधिक दॉस्तों आज का वीडियो गार्ड की उपर होने वाला है हम पलसर NS200 के उपर ready-made crash guard लगवाने वाले हैं और अगर आप लोगों को पता नहीं है crash guard क्या होता है तो simple भाचा मैं आपको बता देता हूँ crash guard एक engine protecting guard होता है जैसे यहां पर लगा हुआ है company का यह वैसे उतना कुछ खास होता नहीं है यह की बाहर में बेंडों के तूर जाता है बाइक का बहुत important part है उसका engine और इसकी engine की हिफाज़त करना हमारा फर्ज है तो आज के वीडियो में हम aftermarket एक crash guard लगवाएंगे और वो crash guard आपको कहीं पर भी online मिलेगा नहीं सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो के detail में आपको मिल जाएगा दोस्तों यह है वो crash guard जो हमने मंगव मार्केट में हेवी crash guard भी है जिससे क्या है बाइक का वजन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो मुझे थोड़ा सा यहां पर वजन कम रखने की ज़रूरती जिसकारण हमने यह वाले crash guard मंगवाए एमपावर से सो बीना time waste कि इसके wrap को unwrap करते हैं दोस्तों यह है वो crash guard जो हमने एमपावर से मंगवाया है हमारी NS200 के लिए देख सकते हैं आप काफी ज्यादा सुन्दर है कलर और वेल्डिंग काफी अच्छी कर रखी है इन्होंने एकदम प्रोफेशनल लेवल का crash guard यहां पर नजर आ रहा है और यहां पर ओवराल लुक डिजाइन काफी अच्छा है और यहां पर आप देख सकते हैं प्रोटेक्टिव यहां पर बुश भी उन्होंने दे रखे हैं जिससे ग्राउंड को भी नुकसान कम पहुंचेगा और इंपक्ट भी यह बहुत ज्यादा अब्जॉब कर लेगा तो अभी बिना टाम वेस्ट क्येश जल्दी से इस क्रैश गाड को इंस्ताल करते हैं और कैसे इंस्ताल करते मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों आज का सारा वीडियो हम मुबाइल से रिकॉर्ड कर रहे हैं आईपोन से और यहां पर आप देख सकते हैं एक माइक लगा हुआ है इक्टू सा माइक है ले सब कुछ जंजट नहीं है इंडियन मार्किट में इस तरीके के खतरनाक चीज़े आई है जिनको भी वीडियो बनाने का शौक है वो लोग जरूर इस माइक को ट्राइ कर सकते हैं प्यॉरली वाइरलेस माइक है बहुत आपको काम आने वाला है लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप 50 रुपए पड़ा इसको सारे 12 नंबर के बोल्ट है और 6 हमने मंगवाए है अब यहाँ पर इसको इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बोल्ट है यह दो बोल्ट को हमको निकालना है और यहाँ पर नीचे एक बोल्ट है इसको निकालना है और सेम आपोजिट डाइरेक्शन का भी करना है कि एक बिर ग्रेंटेट्य। जोस्तो क्रेश गार्ड की इंपॉर्डेंट्स को आपको समझाने के लिए हमने हमारी नस्थव अन्ड़ को ग्राउंड पर सुला दिया है और एम पार का क्राच गार्ड यहां पर लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं यहां पर crash guard कितना यहाँ पर gap दे रहा है engine और ground के बीच में जिसके होज़ासे engine को बहुत ज्यादा safety मिलती है crash होने के बाद भी maximum safety मिलती है crash guard लगाएंगे तो engine को damage होने का खत्रा कम हो जाता है समझ गये और बाकी दूसरे भी part बचने के chances ज्यादा रहते हैं के यह सारा कुछ impact झेलता है और इस तरीके के crash guard इस तरीके से design किये जाते हैं जिससे ज्यादा से ज्यादा impact यह झेल पाएं और नॉर्मल जो company से जो crash guard आता है जो इंजन गार्ड आता है वह बहुत ही ज्यादा वीक होता है उससी वजह से सारे professional bikers hardcore crash guard recommend करते हैं जो आपको ज्यादा से ज्यादा safety provide करवाएं दोस्तों crash सेकत है जिरा उनादा आता है झाल हुटा कि गाइस क्राइज गार्ड बहुत ही मस्त है गाइस लाइट वेट है किसी तरीके की दिक्कत नहीं आ रही है हाँ हालनके थोड़ा सा वाइब्रेशन गाड़ी में ज्यादा फील हो रहा है अगर इसको हम प्रॉपरली किसी अच्छे मेकानिक से फिट करें वह रबर बुश प्राइस की तो इसकी कीमत करेंदी लाइब तो आप लोगों को भी मिलना मुश्किल है एंपावर के कउंटेक्ट डिटेल मने नीचे इस्क्रिप्शन में दे रखें आप लोग जा के और करना है तो और कर सकते हैं और जिनके पास बहुत सारा प्यों वह लोग देख के आना थोड़ा मुश्किल है तो वैस कैसा लगा है वीडियो लाइक शेयर कमेंट करके बता दो मुझे पता है आप सभी लोग पलसर एंस 200 के पागल फैंस हो तो वीडियो को फुल सपोर्ट करो लाइक करो कमेंट करो सबके साथ शेयर करो वीडियो को यहां ही खतम करते हैं शूट करने में बहुत मज़ा आता है मुझे माइक चेक माइक चेक 123 गाइस क्या लगता है आपको मैं कैमरे के करीब हूं नहीं मैं लगबग 30 मिटर दूर हूं कैमरे से मुबाइल से वीडियो बन रही है और यह कमाल है इस वायरलेस माइक का जिसकी वज़े से आप इतनी त कर दो